हेलो, गुड इवनिंग। आशा है आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और वीकेंड का आनंद ले रहे होंगे। तो मुझे लगा चलो वीकेंड पे बैठते हैं, आप लोगों से कुछ बात हो जाए, चाय पे चर्चा हो कि बाजार और ट्रेड क्या चल रहा है, लर्निंग चल रही है, अर्निंग चल रही है, क्या चल रही है जीवन में, तो उस पर थोड़ा चर्चा हो जाए, है ना। चलिए शुरू करते हैं। पहले बात कर लेते हैं बाजार की। जो मैंने कहा था कि वीकेंड में अगर आऊंगा तो बाजार के बारे में आपको कुछ ना कुछ अपनी राय में देने का प्रयास करूंगा, जो मुझे लगता है कि इसमें क्या हो सकता है। मे बी हम सभी लोग तुक्का लगाते हैं तो बेहतर किसका लगता है ये देखने वाली बात होती है, तो उस पर भी चर्चा करेंगे। जैसे कि पिछली बार हमने डिस्कशन किया था आपसे पिछली वीडियो में कि हम लोग मंथली बैंड के पास खड़े हैं, बोलिंजर बैंड के पास, और मंथली ब्लास्ट करना मंथली चार्ट पे काफी टफ होता है किसी भी प्राइस को, तो वहां पर जाकर कुछ ना कुछ रिजेक्शन ले सकता है और हमें वो चीज डे टाइम फ्रेम पे दिख जाएगा। शायद हमने डिस्कस की थी, आप उसको चेक कर लीजिएगा, तो जो लर्नर हैं उनको समझ में आ रहा होगा। अब क्या है कि मैं आपको एक चीज दिखाना चाहूंगा निफ्टी के यहाँ पे आ जाइए, यही चार्ट थी हमारी, ये मंथली टाइम फ्रेम का बैंड है, तो इसको थोड़ा सा टफ होता है इस कंडीशन में कि यहाँ पे जाने के बाद थोड़ा सा उसे एक बार रिजेक्शन दिखाता है, उसके बाद अगर नेक्स्ट टाइम उठता है सेकंड पे तो फिर तो उठ जाएगा, तो ये रिजेक्शन दिखाएगा मतलब कि दिसंबर के लिए। तो यहाँ पे पॉइंट होता है, हमें कैसे पता लगेगा कि ये यहाँ से कुछ हमें इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पे मैं थोड़ी सी रिजेक्शन लूंगा। तो इसके लिए सिंपली आपको मंथली से डे टाइम फ्रेम पे जाना है, ये चार्ट बताता है। तो जैसे इस टाइप चार्ट बना तो शायद इसी एरिया से मैंने आप लोगों को सेल सेल करना शुरू किया है कि ये करो वो करो। उसके बाद 725 के पास भी इंडिकेट किया था कि एक बार उसके ऊपर अगर नीचे क्लोज हो जाती है वन आवर तो मार्केट फिर और फर्दर 200 पॉइंट जा सकती है, जबकि उससे ज्यादा चली गई तो उसका भी कारण है कि वो गिरा और अभी अपनी ट्वेंटी एस एम के पास आकर खड़ा है और काफी लंबी सी वीक बना दी थी, पूंछ बना खड़ा था, तो अब कल के लिए क्या है, क्या कर सकता है इस कंडीशन में, हिलेगा मिलेगा हमारा ऐसे ही मुखाड़े खड़ा है, क्या करना है। तो कल की कंडीशन में क्या होगा कि अब ये जो एरिया है वो तो आपका एक और रेजिस्टेंस बन चुका है। ऐसे भी कल मैंने बताया था Telegram के माध्यम से आप लोगों को कि एक नया रिजेक्शन पॉइंट बना है, नया रेजिस्टेंस बना है और वो रेजिस्टेंस काफी अच्छा काम कर रहा है, जो ए लेवल था छह सौ अंठावन के आसपास का, और कल की हाई भी यहाँ पे लगती है और फिर उसके बाद आ जाती है। तो एक और बन चुका है हमारे पास इस एरिया में। थोड़ा सा इसको समझने का प्रयास कीजिएगा। मैं चाहता हूँ ये जो प्राइस की रीडिंग है बेसिक वाली वो कम से कम आप लोग सीख जाएं। इसको सीखने के बाद मुझे पता है कि कमी कहाँ पे हो रही है आप लोगों से। ये एरिया हो गई, ठीक है। तो एक और रिजेक्शन पॉइंट हमारा आर बन चुका है। अब क्या है कि इसके नीचे अगर बाजार वन आवर तक सस्टेन कर जाती है या इस लो को गैप डाउन में तोड़ देती है तब फर्दर नीचे जाने की तैयारी करेगी। कल की बात बता रहा हूं। लेकिन अगर ये कुछ वीवैप के ऊपर सस्टेन कर जाता है आधे घंटे 45 मिनट अच्छा से, तो फिर ये एक इस एरिया तक एक बार प्रयास कर सकता है, इसी के आसपास। तो ये ध्यान रखिएगा। तो कल की जो ओपनिंग है वो डिसाइड करेगी कि भाई हमको किस साइड में क्या करना है। और इसके नीचे अगर क्लोज कर जाता है ढंग से तो फिर तो आपको फर्दर एक डाउनफॉल में बाजार चली जाएगी डे टाइम फ्रेम की, और वो इजीली इस एरिया तक आने का प्रयास करेगा बहुत आसानी से अठारह एक सौ बत्तीस के आसपास तक, और फिर ब्रेक करता है तो एवेप लाइन तक मैक्सिमम अभी के लिए। तो उसके आगे का भी देखना मुझे लगता है कहीं ना कहीं समझदारी नहीं है, क्योंकि जब एक शॉर्ट टर्म व्यू आप बनाते हैं तो शॉर्ट टर्म व्यू में काफी कुछ अचानक चेंज होने का प्रयास होता है, कभी भी चेंज हो सकता है। तो उस केस में एक लिमिट में लेकर आगे बढ़िए, कहाँ यहाँ से यहाँ तक हम लोग जा सकते हैं, आगे क्या जाएगा पता नहीं। लेकिन ट्रेड में हमेशा जो अपनी रेजिस्टेंस है उसको याद रखिएगा, क्योंकि रेजिस्टेंस वो पॉइंट होता है जहां पे हम तो ट्रेड से या तो एंट्री लेते हैं या ट्रेड से एग्जिट लेते हैं, ये चीज का ध्यान रखिएगा। या अपने ट्रेड को एवरेज करते हैं, मतलब ट्रेड में जो भी होने की संभावनाएं होती हैं वो सारी चीज हम रेजिस्टेंस के पास करते हैं या सपोर्ट के पास करते हैं। इसका मतलब है कि जब कोई बाजार गिर रहा हो तो उस केस में रेजिस्टेंस का काफी इंपॉर्टेंस होता है। किस केस में इंपॉर्टेंस होता है? रेजिस्टेंस मतलब स्टेशन, कि अब वहां पे हमें अपॉर्चुनिटीज मिलेगा एक बार ट्रेड से निकलने का, अगर फंसे हुए हैं तो नया ट्रेड बनाने का मिलेगा या अपने ट्रेड को एवरेज करने का मिलेगा, तो एरिया होता है, ठीक है। उसके ऊपर क्लोज कर जाता है तो फिर वो आपको एसएल हिट माना जाता है शॉर्टर टाइम। याद रखिएगा, बहुत लोग गलती करते हैं कि इसी एरिया को बना लिए हैं तो यहीं पर बैठे हुए हैं, तो ऐसा नहीं करना है। trading में आपको जिस तरह से टारगेट आते जाता है, आप लोग लॉक करते जाते हो प्रॉफिट को, सेम ऐसे ही यहाँ पे रेजिस्टेंस को भी लॉक करते जाना है, ये आगे से ख्याल रखना है। तो कल की जो ओपनिंग है वो काफी इंपॉर्टेंट है। जब ओपनिंग होगी तो ओपनिंग के समय ही देखना है कि इसको क्या करना है, क्योंकि जस्ट ये ट्वेंटी समय पे है तो यहाँ पे पिवट लाइन भी आसपास कहीं ना कहीं होना चाहिए। यस, देखिए पिवट लाइन है, लेकिन उसके नीचे पिवट के क्लोज किया है, बट ट्वेंटी एस में अभी तक संभाले हुए हैं, तो कल की ओपनिंग हो हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। लेकिन ओवरऑल अभी आवरली टाइम फ्रेम पे सेल में है बाजार, मतलब शॉर्टर टाइम में अगर आपका व्यू दो चार दिन का बनाना है, पाँच दिन का बनाना है मैक्सिमम, तो आपको सेल में बाजार चल रही है। लॉन्गर टाइम पे फ्रेम पे जाएँगे तो बाय में चल रही है। तो आप कहेंगे सर ये, ये क्या चीज आ गया कि शॉर्टर टाइम फ्रेम में सेल में चल रहा है, लॉन्गर टाइम फ्रेम में बाय में चल रहा है। तो चलिए उसके लिए हम लोग चलते हैं थोड़ा सा trading व्यू पे, क्योंकि trading व्यू पे है फायदा कि हम लोग ईयरली टाइम फ्रेम के चार्ट भी देख सकते हैं, ठीक है। अभी तक आपने पढ़ा है कि प्राइस हमेशा हायर टाइम फ्रेम को फॉलो करती है और करती है, जस्ट लाइक option फ्यूचर के प्राइस से ट्रेवल करता है। तो हम लोग निफ्टी बैंक पे पहले आ जाते हैं और बारह महीने का चार्ट को लगा देते हैं, ठीक है। ये ईयरली टाइम फ्रेम आपका है, सॉरी ईयरली चार्ट है। अब ईयरली चार्ट में हमारा क्या है कि बैंड ब्लास्ट होकर चल रहा है। आप देख सकते हैं कि ईयरली टाइम फ्रेम में बैंड ब्लास्ट होकर चल रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ईयरली टाइम फ्रेम पे बैंड ब्लास्ट है और ईयरली टाइम फ्रेम पे एक ट्विस्ट और है, यहाँ पे हिलेगा मिलेगा, 88 पे आ चुका है। लेकिन 88 पे आता है तो आपको सतर्क रहना है, गेम ही होता है, ठीक है, क्योंकि ये एग्जिस्ट कर सकता है लंबा सा, तो वहाँ सतर्क रहना है। जब इंडिकेट हो जाए तो हम आगे का प्लान करेंगे। उसके बाद आते हैं सिक्स मंथ के टाइम पे, इस पे भी आपको मैं मल्टी टाइम एनालिसिस करके बता देता हूँ ताकि आप लोग को जो मेरी कुछ बा, बातें समझ में नहीं आती हैं तो शायद समझ में आने लगे, है ना। तो अभी तक ट्वेंटी एस एम ए को ब्रेक नहीं किया है, तो जीवन में कभी भी ट्वेंटी एस एम ए के पास सिक्स मंथ के चार्ट पे बैंक निफ्टी निफ्टी आ जाए तो मेरा नाम लेके जो भी समझ में आए आपको लार्ज कैप ए ग्रुप पकड़ लेना है, ठीक है, और सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर से सलाह उस समय भी लेना है, ठीक है।
और मुझे लगता है कि वहाँ से आपको एक अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता है, क्योंकि लाइफ टाइम जब तक ब्रेक नहीं किया है तो मेरी किस्मत इतनी थोड़ी ना खराब है, है ना। और अगर ब्रेक करता है तो हम तो रिकॉर्ड बनाएँगे कि भाई हमने उस समय मिल गया था जब ट्वेंटी एस में सिक्स मंथ पे ब्रेक कर गया था। आने वाले जनरेशन को सलाह देंगे तो दोनों केस में हमारा फायदा है, इसलिए यहाँ पे बनता है जब भी आता है, छह से सात साल में आए, आठ साल में आए, पर याद रखना कैसे आप लोग एस आर टी को याद किए, ऊपर से एस आर टी में बहुत कुछ पढ़ने के लिए भी है, तो वो भी चीज ध्यान रखिएगा। मैं उसको टाइम टू टाइम अपडेट करता रहूँगा। ये देख लिया, तो यही कारण है कि मैं आप लोगों को बता रहा हूं कि हायर टाइम फ्रेम पे ये नई चीज आप लोगों को सीखने को आज मिला, मुझे लगता है हायर टाइम फ्रेम पे जब कोई बुलिश है तो वो बुलिश होता है। अगर आपको विजन छह महीने और साल भर का बनाते हैं, जैसे आप बैंक बी बायर हैं, निफ्टी बी बायर हैं, तो उस केस में आपको एक व्यू मिल जाएगा आने वाले वन ईयर का या उससे भी ज्यादा का, और आपको पता होगा कि ट्रेन किस साइड जा रही है। जैसे पता है, एक चीज समझो, पृथ्वी है घूम रही है ऐसे ऐसे, और हम लोग अगर ऐसे चल रहे हैं तो हम लोग छोटे हैं, हमें पता ही नहीं चलेगा कि ऐसे घूम रहा है। एक्चुअली घूम तो ऐसे ही रहा है ना, हमारे पता नहीं चलने से क्या होता है। तो सेम थिंग वैसे ही इस मार्केट में हो रही है। ईयरली टाइम फ्रेम पे बीबी ब्लास्ट गेम को समझिएगा, हम छोटे आदमी क्यों छोटे रह जाते हैं और बड़ा पंटर निकल जाता है <laughs> कि जो हमें समझ समझा मतलब जिसे हमें समझने की आवश्यकता है इस बाजार में, वो मुझे हमें कोई नहीं समझाता है। जैसे ना समझने उसे सब समझा दो, तो इस चीज को समझो। अगर आज तक आप लोग ये नहीं जान पाए थे इसको <laughs> चीज को जो मैं बता रहा हूं, तो आपको एक बार फिर से विचार करने की आवश्यकता है। जैसे ईयरली टाइम, शायद बहुत लोग फर्स्ट बार देखे होंगे, फिर बैंड ब्लास्ट है, बीबी ब्लास्ट है, बैंक निफ्टी की, निफ्टी की। अब उस केस में मार्केट नहीं गिरेगी, यही एक कारण था। मैंने आप लोगों को एक बार कहा था कि निफ्टी एक बार गिर, गिरती है तो साल भर में एक बार अपने जगह पे जरूर आ जाती है, क्योंकि बैंड ब्लास्ट है सालों से, और आ गई थी। शायद हमने पचासी से नौ हजार के आसपास आप लोगों को एक चीज बताई थी, किसने आश्चर्य से पूछा भी था, सर, मतलब सर इसी ईयर में आ जाएगा बारह हजार प्लस का जो हाई था। मैंने कहा कि यही तो मार्केट तो कहता है, बाकी हम लोग तो तुक्का लगाते हैं, पर एक्सपीरियंस तो हुआ। तो ईयरली टाइम फ्रेम पे बी ब्लास्ट है, तो आप लोग समझ गए होंगे कि हमें झुकेगा नहीं वाली बात कोई आती है कॉल भी तो वन ईयर में वो कैप्चर हो जाएगी। तो आपको अगर आगे से जीवन में याद रखिएगा, अगर ये चीज आप जानते रहते तो कोरोना के टाइम पे जो फॉल आया था, उस समय बाय करते हैं, चाहे कोई भी करता है। तो जो लोग भी वहां पे बाय कर रहे थे, अगर इस चीज को जान रहे हैं तो आगे से इन द फ्यूचर में ऐसी कोई फॉल आती है तो आप उसको कैश कर सकते हो काफी इजी तरीके से। तो आगे से सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम को रख लेना है। ट्वेंटी एस एम ए के पास जब भी मार्केट जिस दिन जीवन में आए, आने वाले पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल में, खुद नहीं तो बच्चों को बता देना है उस समय के कि भाई खरीद लो यहाँ पे, मैं बता रहा हूँ, कुछ ना कुछ तो होगा, कुछ एक्सपीरियंस पे काम कर जाती है, तो इसका जरूर ध्यान रखिए, ठीक है। बाकी आप लोग समझ गए होंगे। छोटे टाइम फ्रेम पे यही है कल की कहानी की एक बार इसको गैप डाउन अगर हो जाता है और दस मिनट सस्टेन कर जाता है तो फर्दर मार्केट फॉल कर जाएगी, लेकिन गैप अप अगर यहाँ पे होता है इस लेवल के ऊपर अट्ठारह हजार पाँच सौ ग्यारह स्पॉट, ठीक है, तो आपको उसके ऊपर फिर बाय के ट्रेड देखेंगे, तो इस रेजिस्टेंस को लेकर इससे ज्यादा दूर का नहीं देखेंगे ऊपर की तरफ, क्योंकि जब तक हमारी आवरली टाइम फ्रेम पे बेरिश है तब तक बुलिश नहीं होगी बाजार। हमें इसे आवरली टाइम फ्रेम पे कम से कम बुलिश होना चाहिए, तब शॉर्टर टाइम हमारा सही हो जाएगा। मतलब वीकली ट्रेड जो आप लोग करते हो, option selling की, बाइंग की, ये सब की, क्लियर है। तो काफी यूनिक चीज आप लोगों ने समझा, ये भी समझ लिए। अब तो यहाँ से एक बात मैं करना चाहूंगा आप लोगों को, उनके लिए जो बाजार में काफी लॉस कर रहे हैं और परेशान हो गए हैं, सारी स्ट्रेटजी ट्राई कर ली, बहुत कुछ अपने जीवन में कर ली और परेशान है, तो उनके लिए मैं लाया हूं कि आपकी परेशानी के कारण आप खुद हो, इस चीज को समझिए। और अगर नहीं हो तो इस बात को मैं थोड़ा सा आपको प्रूव कर देता हूं। आप मेरी सलाह मानो तो प्रॉमिस करो हमसे कि सर आप जो कर रहे हो मैं वही करूंगा। आप इंट्राडे करते हो, इंट्राडे में जब तक ओपन हाई या ओपन लो नहीं बने आप ट्रेड मत करो। और ये जो मैं बता रहा हूं बस एक से दो लॉट से ही करना है, पहले समझ लेना है इसको, पेपर पर ट्रेड कर लेना, आपको अच्छा लगे तो आगे बढ़ना, पेपर पर ही आप इसकी ट्राई शुरू कर दो, ठीक है। ट्रेड करने की भी आवश्यकता नहीं है, लेकिन मैं कहूंगा ट्रेड जिनको समझ में आता है वो करें, शायद उनके इमोशनल जो अंदर का गेम है वो ज्यादा इजी हो जाएगा उनके लिए, इमोशन से जीतना, तो ज्यादा बेटर वही रहेगा। फिर भी आप लोग देखिए, जिस दिन ओपन हाई या ओपन लो नहीं बने उस दिन हम ट्रेड नहीं करेंगे। आप दम कसम खा लीजिए बात की, आपको लगातार लॉस होता है, आप दुखी हो गए हैं, आपको कोई रास्ता नहीं दिखता है, हर स्ट्रेटजी आप फेल कर चुके हो, तो चलो एक और स्ट्रेटजी को फेल करते हैं, इतना कि एक और कर लेते हैं, क्या जाएगा, कोई नुकसान नहीं है, वो इस बार नुकसान करके देखते हैं, है ना, स्ट्रेटजी फेल करते हैं। आप ओपन हाई ओपन लो बताने की आवश्यकता नहीं है, मैंने दो दो वीडियो बता रखे हैं।
अब बहुत रिक्वेस्ट करेंगे फिर से कि फिर से बताओ तभी बताएंगे, पर मुझे नहीं लग रहा उसकी आवश्यकता है, इसलिए प्लीज आप उसको देखिए दो बार ध्यान से, वो सब समझ में आ जाएगा मैंने क्या कहना चाह रहा हूं। तो यहां समझिए, ओपन हाई ओपन लो महीने में लगभग दस बारह बार मिल जाएंगे। और अगर आप stock वगैरह में ढूंढें, निफ्टी बैंक निफ्टी सबको ले लें, तो आपको पर डे मिल ही जाना है। आपकी थोड़ी सी सर्चिंग पावर होनी चाहिए कि मॉर्निंग के आधा घंटा होमवर्क कर लिए। बात को समझिए, उनके लिए मैं बता रहा हूं जो बिल्कुल लॉस कर रहे हैं, बाजार में थक चुके हैं, उनको लगता है मेरा कुछ नहीं हो सकता है, हर तरफ से आटा गीला है वाली बात है। एक कंडीशन आ गई है तो मैं उनको आपको बता रहा हूं, इमोशनल कंट्रोल काफी ज्यादा हो जाएगा। आप जो जा, इसको जानने के बाद याद करो कि हाँ सर क्या इसमें हुआ था, सिर्फ इसके इतना समझिए। तो क्या करना है कि दो महीने के लिए ऐसा प्लान कीजिए, बस सिक्सटी डेज इसको माइंड में कि ओपन हाई बनेगा तो मैं सेल साइड में जाऊंगा, ओपन लो बनेगा मैं बाय साइड में जाऊंगा। बायर हो सेलर हो ये आप अपने स्तर से ध्यान रख लेना, ठीक है। बस टू लॉट मैक्सिमम, उससे ज्यादा नहीं, एक चलेगा सबसे अच्छा है। बस ये प्रैक्टिस पर्पज से है, सिर्फ ये बताने के लिए आपको कि होता क्या है हमारे माइंड में चेंज और हम क्या गलती करते हैं। जिस दिन बनेगा ट्रेड करेंगे, ना बनेगा नहीं करेंगे। पंद्रह मिनट वेट करेंगे, पांच मिनट के बाद हम ट्रेड ले लेंगे, अगर वो वीवैप के ऊपर रहता है तो, या वो अपने लोएस्ट पॉइंट के पास आता है तो, जो भी हो, ठीक है। कोशिश करेंगे वीवैप के पास हम ले लें, लोएस्ट बार बार नहीं आता है, लेकर उसके लो से दस पॉइंट नीचे, जो उस दिन का लो है उसके नीचे लगाकर एसएल छोड़ देंगे, बात खत्म, हमें नहीं देखना है। क्योंकि रिवर्स ट्रेड भी उसमें होता है तो बहुत पैसा देता है, लेकिन ये आप सीख लो उसके बाद देखेंगे, क्योंकि मुझे पता है कि आठ दस में से तीन का एसएल भी हिट होगा, मुझे पता है। तो छोड़ दीजिए, इसे लगा दीजिए, आपने बाय सेल किया है जो भी कुछ हो, सेल किया तो थोड़ी समझदारी रखिएगा, टाइम टू टाइम चेक करने की आवश्यकता है, लेकिन बाय किया तो उस केस में क्या है कि चेक करने की आवश्यकता नहीं है। आप आराम से दो तीस में एक बार डब्बा ओपन करके देख लीजिए कि क्या हो रहा है उसमें, जो भी कुछ रहेगा आपको दिखेगा कि हाँ जी ठीक ठाक प्रॉफिट है, हमें काटने लायक है तो काट लो, लॉस होगा तो, तो ऐसे हिट हो चुका होगा, काम खत्म, ठीक है। इसको एक सीक्वेंस बनाइए कि मैं इसको दो महीने करूंगा, ठीक है। आप इसको पेपर पे कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। बेटर रहता है कि आपको इमोशनल टेस्ट करना है तो आप लाइव करें, पहले पेपर पे अच्छा करने लगे आपको एक आदमी है तो नेक्स्ट महीने आप ट्राई कर सकते हैं, है ना। तो एक महीने पेपर पे करके देखिए।
प्रॉपर देख लेना है कि trading व्यू में और जीरोधा दोनों में या और अदर ब्रोकर में ये ओपन हाई ओपन लो होनी चाहिए, ये ध्यान रखिए। ये नहीं कि इसमें दिखा रहा है उसमें नहीं दिखा रहा, दोनों में होना चाहिए, ठीक है, तो बेटर रहेगा, क्योंकि दोनों में थोड़ा सा कभी कभी मुश्किल आ जाता है और आप ट्रेंड नहीं, एक्सपीरियंस नहीं है तो वहां पे धोखा खा जाएंगे इसका यूज करना है या नहीं करना है। तो इसलिए दोनों को मैं डाल दिया हूं ताकि जो नालायक स्टूडेंट भी वो समझ जाए भाई मुझे क्या करनी है, ठीक है। आप ओपन हाई बनेगा, बायर हो पी के केस में जाएंगे, ओपन लो बनेगा, सेलर हो सी के केस में जाएंगे, बी वेब के पास हम लोग एंट्री लेते हैं वहां पे, और लो का ऐसे लगा। मैं जो भी चीज बता रहा हूँ अपनी एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, जो मैंने लॉस किया और समझ में आया अच्छा जी इससे ऐसे करना था यहाँ पे। तो आप इसको समझिए कि दो चीजें हैं जो कि मेरे इनिशियल टाइम पे परेशान किया है और शायद आपको भी करता होगा, लेकिन ये काफी बेहतर काम करता है। ऐसे बहुत सी चीजें हैं बाजार में, क्योंकि बाजार में पैटर्न काम करता है। tecnical एनालिसिस में अगर पैटर्न को आप नहीं जानते हैं तो आप काफी मुसीबत में हैं। आप कितनी भी लाइनें खींच लें, कुछ भी करें, कहीं ना कहीं बाजार आपको धोखा दे देगी, बाजार धोखा दे देगी। लेकिन अगर उसमें आप पैटर्न को जानते हैं तो बाजार कम धोखा देगी। धोखा तो सबको देती है, किसी के साथ वफा नहीं करती है बाजार है। तो ले लेना है, डब्बा बंद करना है, दो तीस में जाकर खोल के देख लेना है क्या होता है रिजल्ट आपका। या आपको कोई टारगेट लगाना है अपना तो टारगेट लगा के भी छोड़ सकते हैं, आपकी इच्छा है, लेकिन मैं कहूंगा कि दो तीस में देखिए क्या होता है। टारगेट लगाना तो काफी थोड़ा बड़ा टारगेट लगाना है, ये भी ध्यान रखना है, तो मिल जाए। और ये लगातार सिक्सटी डेज कीजिए इसको। सिक्सटी डेज मान लीजिए कि भाई हमें आराधना करनी है, पूजा करनी है सिक्सटी डेज, किसी का नहीं सुनेंगे बाजार में। BBtrap भी सामने आएगा, मैं ट्रेड नहीं लूंगा। ये बन गया थ्री स्टेप, मैं ट्रेड नहीं लूंगा। कुछ भी आ जाए मैं ट्रेड नहीं लूंगा, ये माइंडसेट कर लीजिए। ये बनेगा तो मैं ट्रेड लूंगा, नहीं बनेगा नहीं लूंगा, या मैं ढूंढूंगा इंट्राडे में ही ढूंढता रहूंगा कहां मिलता है। ये चीजें माइंड में रख लीजिए। और सुबह में लिए नौ तीस, नौ, नौ चालीस, नौ पैंतालीस के बीच में, और दो तीस में हम आराम से देखेंगे क्या होता है। एसएल जरूर डाल देना है सिस्टम में, एसएल डाल के जाना है कहीं भी, विदाउट एसएल लो से दस पॉइंट नीचे एसएल डाल के छोड़ देना है। इंडेक्स के केस में मैं निफ्टी की बात कर रहा हूँ, बैंक निफ्टी में हो गया बारह पंद्रह पॉइंट मैक्सिमम हो गया लो से। थोड़ा सा एसएल आपको बड़ा लगेगा, बट घबराइएगा मत, बाजार में बड़ा आपको एसएल को लेना ही होगा अगर बड़ा बनना है तो।
लेकिन ऐसे लोग तब जब वो जायज हो, वो किसी लॉजिक पे आधारित हो कि भाई देखो ये चीज यहाँ पे हुई है, इसके कारण हम यहाँ पे इसको ले रहे हैं और इसको कीजिए। मैं आपको बता रहा हूं कि आप की जो trading स्किल है, जो अंदर का फियर है वो खत्म हो जाएगा, स्किल आ जाएगा, सॉरी फियर खत्म हो जाएगा और एक ऐसी स्किल आ जाएगी कि आपको डर नहीं लगेगा ट्रेड से आफ्टर टू मंथ, और आप अर्निंग करने लगो। आप चाहे तो इसकी बैक टेस्ट कर लें, जितने साल की करनी है, जितने ईयर की करनी है कर लो। हाँ, इसमें अगर आप इमोशन को कंट्रोल कर पाते हैं, स्क्रीन को देख पाएंगे सामने बैठ के, तो आप डब्बा ओपन रख के देखते रहिए और टाइमली एग्जिट कर पाएंगे तो देखते रहिए, स्वागत है। ऐसा जरूरी नहीं कि छोड़ दो। मैं उनके लिए बता रहा हूँ कि ऑफिस गोअर भी है, कभी कभी मेरे को क्वेश्चन करते हैं हमें कि सर मेरा क्या होगा, शौक तो अपने भी हैं कि हम भी इंट्राडे ही करें, पर टाइम नहीं मिल पाता है। तो मैं कहता हूँ कि भाई इसको ना ही करें तो बेहतर है, लेकिन अगर आप करने को तैयार हैं तो इस तरीके से कीजिए, ये आपके लिए है और मुझे लगता है आपको ये काफी ये देगा। और इसमें काफी कुछ विस्तार से जानने की आवश्यकता है, बहुत सी चीजें इसमें हैं, पर मैं बस बेसिक आपको बता दिया कि बेसिक इसको कम से कम आप ट्राई करो, जो उनके जिनके लॉस हो रहे हैं लगातार। और सिक्सटी डेज मान लीजिएगा हम यही trading करेंगे, क्योंकि मैं आपको कहूँगा trading मत करो, आपको छूटेगा नहीं, आप करोगे। तो इसलिए इस चीज को ध्यान रखिए और इसको प्रयास आरंभ कर दीजिए। देखते हैं, पहले पेपर पर एक महीने देख लीजिए, आफ्टर that उस पर, और जब समझ में आए कि सच में काम करता है तो आप समझ लीजिएगा कि education का क्या महत्व होता है इस trading में, बिना education का आप क्या कर सकते हैं, तो, तो कीजिएगा तो समझ में आएगा। मुझे जहां तक लगता है कि आपकी माइंडसेट चेंज होगी, लॉसेस बंद हो जाएगी और तो टू मंथ आप कहोगे कि हाँ सर अब अच्छा फील कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से, और अमृतवाणी का वीडियो कल परसों तक आपको दे देते हैं, क्योंकि अभी लंबा हो गया है, मैं काफी थका हुआ हूँ आज, तो संडे भी था है ना। लेकिन मैंने कहा कि आप लोगों को मैंने जैसे प्रॉमिस किया है कि आज कुछ ना कुछ तो बताना है, और अब इसको गौर से देखिए, समझिए और इसको करने का प्रयास कीजिए, आपको काफी अच्छा फील होगा। और बाकी अपडेट जितना भी होगा मैं Telegram के माध्यम से आपको कर दूंगा। Thank you, धन्यवाद आप सबको, आप सबका दिन शुभ हो।